Hi everyone, in this video we are going to discuss about the female infanticide and female foeticide. Female infanticide का मतलब होता है जब हम लोग एक female चाइल्ड को इंटेंशनली मारते हैं, वो भी पैदा होने के एक साल के अंदर बाय गिविंग पॉइजन या फिर इनडायरेक्टली उसके खाने पीने को ना ध्यान देकर, उसे हम लोग कहते हैं female infanticide. और female foeticide का मतलब होता है जब एक female चाइल्ड उसके माँ के गर्भ के अंदर है और उसी गर्भ के अंदर ही अगर हम लोग एक female चाइल्ड को मार रहे हैं, उसे हम लोग कहते हैं female foeticide. बहुत बच्चे infanticide और foeticide के अंदर पे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो थोड़ा ठीक से समझो। तो एक पॉइंट हम लोग पढ़े कि infanticide और एक पॉइंट हम लोग पढ़े female foeticide. Infanticide का मतलब होता है जब एक female चाइल्ड पैदा हो चुकी है और एक साल के अंदर ही उसे हम लोग इंटेंशनली मार रहे हैं बाय गिविंग पॉइजन या फिर उसके खाने पीने को न ध्यान देके, उसे हम लोग कहते हैं infanticide. और जब एक female चाइल्ड उसके माँ के गर्भ के अंदर है और उसी गर्भ के अंदर ही अगर हम लोग एक female चाइल्ड को मार रहे हैं, उसे हम लोग कहेंगे female foeticide. और ये female infanticide और foeticide इसीलिए हमारी society पे हो रहे हैं क्योंकि हमारी society पे लड़कियों को बोझ माना जाता है। इसीलिए ये बहुत देखा जाता है कि जब भी एक इंडियन कपल को पता चलता है आफ्टर सेक्स डिटर्मिनेशन टेस्ट कि उनकी एक लड़की होने वाली है, तो वो लोग उस society के डर के वजह से कि society हमारे ऊपर हंसेगी, तो उसी डर के वजह से वो लोग अबॉर्ट कर लेते हैं। सो, आपका नेक्स्ट पॉइंट है infanticide is a homicide of an infant. Homicide का मतलब होता है मानव हत्या करना, ऑफ एन infant मतलब एक छोटी बच्ची का हत्या करना। Generally it is a female infanticide and it is more prevalent than male infanticide. हमारी society पे मेल infanticide ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है, female infanticide ज़्यादा देखने को मिलती है क्योंकि हमारी society पे लड़कियों को बोझ माना जाता है। So female infanticide can also be defined as killing of an entirely dependent child under 1 year of age. ये तो पॉइंट थोड़ा याद रखना कि female infanticide का मतलब होता है एक साल के अंदर ही उसे मार देना, मतलब पैदा हो चुकी है और एक साल के अंदर ही उसे मार देने को हम लोग कहते हैं female infanticide. सो आपका नेक्स्ट पॉइंट है ये जो female foeticide और infanticide हो रही है ये इसी के लिए हो रही है क्योंकि हमारी society पे वीमेन का जो स्टेटस है बहुत ही लो है। Female foeticide and, and infanticide had adversely affected Indian society. हमारी इंडियन society को वो एडवर्सली इफेक्ट कर रही है और इसी के वजह से, मतलब ये foeticide और infanticide की वजह से हमारा जो सेक्स रेशियो है वो इम्बैलेंस हो रहा है, मतलब लड़कियों का सेक्स वो धीरे-धीरे कम रहा है और मेल का जो सेक्स है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। सो, आपका नेक्स्ट पॉइंट है causes for female foeticide and infanticide. क्यों ये सारी चीज़ें हो रही है? पहला तो आपका पॉइंट है पॉवर्टी, गरीबी के कारण भी ये सारी चीज़ें हो रही है। सो, आपका जो नेक्स्ट और जो मेन पॉइंट है वो है आपका genderdiscrimination. इसी के वजह से ही ये female foeticide और infanticide हो रही है क्योंकि हमारी society ही ऐसी society है कि लड़कियों को थोड़ा मतलब बदनामी मिलती है, लड़कियों को घर का बोझ माना जाता है, तो इसी के वजह से ही ये foeticide और infanticide हो रही है। लैक ऑफ एजुकेशन, एजुकेटेड लड़के लोग ऐसे काम नहीं करते हैं, जो एजुकेटेड होते हैं वो लोग इतना बोझ नहीं मानते हैं। तो अगर ये हम लोग अगर सारे अगर लोगों को अगर एजुकेटेड भी कर लेंगे तो ये foeticide और infanticide देखने को हमें थोड़ा कम मिलेगा।
ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस, मतलब बहुत ट्रेडिशनली की भी एक बहुत हमारा एक प्रैक्टिस है कि लड़कियाँ मतलब ये हैं वो हैं, बहुत सारी चीज़ें उनके ऊपर बनाई दी गई है, तो इसके वजह से भी ये foeticide और infanticide हमें देखने को मिल रही है। फ्यूचर स्पेकुलेशन भी है, जैसे अगर एक लड़की हो गई तो मतलब उसके डाउरी के लिए पैसा रखो, फिर उसकी शादी के लिए उतना फिर बर्डन लो, तो ये सारी चीज़ें के लिए भी हमें ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिल रही है। ऑब्सेशन फॉर सन, हमारी society पे मतलब हमारी society के जो लोग हैं वो ऑब्सेस विथ सन है। Fear of dowry by many poor class family, dowry की प्रथा को डर के भी female चाइल्ड को अबॉर्ट कर लेते हैं। Girls are considered as financial obligation by many parents. हमारी society ही ऐसी society है कि मतलब लड़के लोगों को बहुत ही फोकस करते हैं, लड़कियों को उतना थोड़ा नहीं ध्यान देते हैं। सो आपका नेक्स्ट पॉइंट है the Indian practice of female infanticide and sex selective abortion. तो देखो यहाँ पे एक पॉइंट है sex selective abortion. Sex selective abortion का मतलब होता है जब आपको पता चल जाता है कि आपकी लड़की होने वाली है या फिर लड़का, तो हमको जब सेक्स पता चल जाता है और हम लोग सिलेक्टिवली उसे अबॉर्ट कर देते हैं, मतलब लड़की है तो उसको अबॉर्ट कर देंगे और लड़का है तो उसको अबॉर्ट नहीं करते हैं, इसे हम लोग कहते हैं sex selective abortion. Has been cited to explain in part of gender imbalance, इसी के वजह से gender का इम्बैलेंस हो रहा है। That has been reported as being increasingly, ये तेज़ी से बढ़ रहा है since 1991। Infanticide is nowadays a criminal offence, ये क्रिमिनल ऑफेंस माना गया है, but still it is an unreported crime, reliable objective data is unavailable. So आपका नेक्स्ट पॉइंट है जो आपका जो लड़की लोगों को जो मार रहे हैं ये क्रूएल है and abominable act that must be stop, इसको स्टॉप करना चाहिए। The only way for that is to spread awareness. जब हम लोगों के मन में एक अवेयरनेस क्रिएट करेंगे कि लड़की लोगों को मत मारो, मतलब ये सारी चीज़ें मतलब गलत चीज़ें हैं, जब हम लोग एक अवेयरनेस क्रिएट करेंगे तभी ही ये foeticide और infanticide बंद हो जाएगा। सो, क्योंकि हमारी society वालों को पता नहीं है कि अगर हमारे देश पे अगर लड़की का मतलब नंबर अगर कम हो जाएगा तो स्थिति क्या होगी, कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, उनके मन में ये सारी चिंता नहीं है। वो लोग कंटिन्यूसली सिर्फ ये चाह रहे हैं कि लड़का हो लड़का हो, लड़की ना हो उनके घर पे, क्योंकि उन्हें पता नहीं है कि अगर लड़की अगर नहीं होगी तो मतलब इस धरती का कंसिक्वेंसेस क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें हमें लोगों के मन में एक अवेयरनेस क्रिएट करना होगा, तभी ये female foeticide और infanticide का नंबर कम होगा। सो आपका नेक्स्ट पॉइंट है we need to educated those educated as well as uneducated ignorant. तो ऐसा कहीं पे नहीं लिखा गया है कि अगर एजुकेटेड हो जाएँगे अगर सारे देशवासी तो ये foeticide और infanticide कम हो जाएगा। ये हमारा बस एक मानना है कि अगर एजुकेटेड पर्सन होंगे तो ये सारी चीज़ें कम हो जाएगी। पर हमारी society पे ये भी आप भी जानते होंगे कि बहुत एजुकेटेड हैं, बहुत पढ़े लिखे होते हैं, पर जब भी उनके उनको ये पता चलता है कि उनकी एक लड़की होने वाली है तो वो लोग अबॉर्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा मानना गलत हो जाएगा कि एजुकेटेड अगर हैं तो ये infanticide और foeticide देखने को हमें नहीं मिलेगी। तो जो एजुकेटेड हैं तो उनके मन में एक अवेयरनेस क्रिएट करना होगा, और जो अनएजुकेटेड हैं उनको तो और मतलब वो स्ट्रिक्ट रूल रेगुलेशन उनके ऊपर लागू करना पड़ेगा ताकि ये female foeticide और infanticide ना हो।
देन आपका नेक्स्ट पॉइंट है who commit such crime as female infanticide. हम लोग टेलीविज़न, एडवर्टाइजमेंट, मूवी के थ्रू भी लड़ मतलब society को ये बता सकते हैं कि अगर धरती पे अगर लड़की नहीं होगी तो कंसिक्वेंसेस क्या होंगे। उस सारी अवेयरनेस को हम लोग क्रिएट कर सकते हैं उनके मन में through television, through advertisement and through movie, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ही ज़माना चल रहा है। सो, इतना ही था female infanticide पे। आपका female foeticide, female infanticide का मतलब था कि लड़की पैदा हो चुकी है और एक साल के अंदर ही उसे हम लोग इंटेंशनली मार रहे हैं। female foeticide का मतलब होता है लड़की अभी माँ के गर्भ के अंदर है, मतलब womb के अंदर है और उसी womb के अंदर ही हम लोग उसे मार रहे हैं। female foeticide देखो नाम से पता चल रहा है, मतलब foeticide मतलब उसके फीटस की अवस्था पे उसे हम लोग मार रहे हैं। अभी तक तो वो लड़की पैदा नहीं हुई है, उसके फीटस की अवस्था पे उसको मारने को हम लोग कहते हैं फीटिसाइड। और ये जो फीटिसाइड और जो infanticide है ये female के केस पे ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि हमारी society एक ऑब्सेस्ड विथ सन है, लड़कियों को बोझ माना जाता है, इसीलिए female infanticide और फीटिसाइड ज़्यादा हमें देखने को मिलती है। Female foeticide is defined as aborting a female foetus after sex determination test. हमारे जो इंडियन के जो कपल होते हैं उन्हें जब पता चल जाता है after sex determination test, test की उनकी एक लड़की होने वाली है, तो वो society के फियर की वजह से कि फिर society हमारे ऊपर हंसेगी, फिर लड़-, अ, society हमको आके ये ताना देगी कि तुम्हारे घर पे एक बोझ पैदा हुई है, तो वो सोसाइटल फियर की वजह से उन्हें जब पता लग जाता है कि उनकी एक लड़की होने वाली है तो वो लोग क्या करते हैं, अबॉर्ट कर लेते हैं उसकी फीटस की अवस्था पे, उसे ही हम लोग कहते हैं female foeticide. हमारे मेडिकल पे कुछ कुछ बहुत ही अच्छी अच्छी टेक्निक है, जैसे अल्ट्रासोनोग्राफी और फीटोस्कोपी, जिससे ये पता चलता है कि फी-, अ, फीटस पे कोई एबनॉर्मेलिटी है या नहीं। और अगर कोई एक्सट्रीम केसेस वाला अगर कोई एबनॉर्मेलिटी है, उसी एक्सट्रीम केसेस पे ही फीटस को अबॉर्ट किया कर दिया जाता है। पर इस टेक्निक पे ये भी आपको पता चल जाता है कि आपका स-, बच्ची का सेक्स क्या है, मतलब लड़का होने वाला है या लड़की होने वाला है। और इसी का फ़ायदा उठाते हुए बहुत सारे इंडियन कपल फीमे-, female को अबॉर्ट कर लेते हैं। इसको मिसयूज कर जा, किया जा रहा है इन दोनों टेक्निक को। बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं जे जो ये जो female फोइटस है इसको फेवर कर रहे हैं। जैसे पहला है आपका evil ऑफ डाउरी, मतलब डाउरी की वजह से भी ये female foeticide हमें देखने को मिलती है। अ, डाउरी पे क्या होता है, लड़के वाले लड़की वालों को बहुत ही एक्सपेंसिव गिफ्ट का डिमांड करते हैं और जब एक्सपेंसिव गिफ्ट वो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो उनकी लड़की को कंटिन्यूसली हैरेस कर देते हैं और इतना टॉर्चर करते हैं कि लड़की कभी-कभार खुद भी सुसाइड कर लेती है। तो ये डाउरी की प्रथा के डर के वजह से भी ये फीटिसाइड और infanticide हमें देखने को मिल रही है। सो सेकेंड पॉइंट है आपका सोशल सिक्योरिटी। हमारी इंडियन society पे एक मानना है कि अगर हम लोग एक लड़का के ऊपर अगर हम लोग पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो वो घूम फिर के कल को वो फिर हमारे पास ही आएगा, पर अगर हम लोग एक लड़की के ऊपर अगर हम लोग इन्वेस्ट करेंगे, अगर वो कल को अगर जॉब कर भी ली तो अपने ससुराल वालों को ही संभालेगी, मतलब हमारे घर पे वो पैसा लौट के नहीं आएगा। तो वो सोशल सिक्योरिटी की वजह से भी हम लोग एक लड़की को नहीं चाहते हैं और लड़का को हम लोग चाहते हैं, तो उसी सोशल सिक्योरिटी की वजह से भी ये infanticide और फीटिसाइड हमें देखने को मिलती है।
सो आपका नेक्स्ट पॉइंट है रिलीजन, मतलब हमारी पुराण के अकॉर्डिंग भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मतलब एक लड़की मतलब वो आग नहीं दे सकती चिता पे, तो बहुत सारी चीज़ें हैं हमारी पुराण पे जो मतलब डायरेक्टली ये बोलती है कि लड़कियों का स्टेटस society पे कुछ नहीं है। और भी हमारा जो रामायण है, सब कोई जानते होंगे रामायण पे मतलब राम भगवान को बहुत ही एक आदर्शवादी दिखाई गई है। तो हमारी society का मानना है कि हमारे घर पे भी एक ऐसा ही चिराग पैदा हो जो हमारे घर पे जितने भी लोग हैं उनको मोक्ष दो, मोक्ष दे। तो ये सारी मतलब वो आइडियल के वजह से भी बहुत लोग एक लड़के को पसंद करते हैं और लड़कियों को पसंद नहीं करते हैं। स्मॉल फैमिली नॉर्म है, मतलब बहुत लोग, अ, ये करते हैं कि मतलब एक छोटा परिवार होगा तो खुशी होगा, क्योंकि आजकल इकोनॉमिकली भी बहुत बर्डन आ गए हैं, तो सब कोई चाहते हैं कि छोटा परिवार हो, तो वो छोटे परिवार की वजह से भी female foeticide हमें देखने को मिलती है। सेकेंड, अ, आपका लास्ट पॉइंट है society today in modern India women is regarded as a commodity and marriage, मतलब लड़कियों को एक वस्तु की तरह माना जाता है, एक एंजॉयमेंट की तरह माना जाता है, उनकी स्टेटस हमारी society पे बहुत ही लो है। Has become a more of a business, business alliance. हमारी जो मॉडर्न जो इंडिया है आजकल हालाँकि स्थिति थोड़ी चेंज हो चुकी है, पर आजकल भी कई जगह पे ये है कि मतलब एक जो शादी है वो एक बहुत ही पवित्र रिश्ता है, मतलब एक sacred bond between two soul, मतलब दो आत्मा के बीच पे एक बहुत ही अच्छा बॉन्ड है। पर इसको आजकल एक बिजनेस बनाया, बना दिए हैं, मतलब जब लड़की वाले एक्सपेंसिव गिफ्ट देंगे तभी उनकी बेटी को हम लोग खुशी से रखेंगे और अच्छे से रखेंगे, हैरस बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो ये एक बिजनेस बन चुका है, वो पवित्र रिश्ता वाला वो कुछ भी सीन नहीं है। तो इसी की वजह से भी ये foeticide और infanticide हमें देखने को मिलती है। सो, आपका लास्ट है कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ foeticide. इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? डिक्रीज इन female पॉपुलेशन, ये foeticide और infanticide की वजह से female का जो पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है। बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट भी हमें वीमेन की हेल्थ पे देखने को मिलती है और वीमेन लोगों को कंटिन्यूसली अब्यूज़ किया जाता है, मतलब गाली झगड़ा पे इनको उनको इन्वॉल्व किया जाता है, उनको सेक्सुअली एक्सप्लॉइट किया जाता है। Leads to women trafficking. Women trafficking का मतलब होता है लड़की लोगों को किडनैप कर लेना, फिर उनको फिर सेक्सुअली या फिर फिजिकली एक्सप्लॉइट करने को हम लोग कहते हैं वीमेन ट्रैफिकिंग। आपका लास्ट है women are kidnapped, bought and sold for marriage. लड़की लोगों को किडनैप किया जाता है, फिर उनको दूसरे दूसरे देशों, दूसरे दूसरे जगहों पे उनको बेचा जाता है फॉर सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन। आपका लास्ट यहीं पे और एक पॉइंट है प्रिवेंटिव स्टेप्स। क्या क्या स्टेप्स हमें लेने चाहिए to control the female foeticide and infanticide. आपका पहला यहीं पे पॉइंट है the empowerment of women and strengthening of women rights through campaigning. मतलब वीमेन का जितना भी राइट्स है वो बहुत लोगों को नहीं पता है, उसको स्ट्रेंथन करना चाहिए, मतलब उसको सपोर्ट करना चाहिए थ्रू कैंपेनिंग। और जितने भी जो डाउरी का जो प्रथा है उसके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट रूल और रेगुलेशन बनने चाहिए ताकि ये female foeticide और infanticide नहीं हो, क्योंकि डाउरी की वजह से भी ये foeticide और infanticide हमें देखने को मिल रही है। तो जितने भी फैक्टर हैं जो foeticide और infanticide को फेवर कर रहे हैं, उन सारे, अ, फैक्टर को, मतलब उन सारे फैक्टर के अगेंस्ट कुछ कुछ स्ट्रिक्ट रूल और रेगुलेशन बनने चाहिए।
आपका यहीं पे है simple method of complain registration. जैसे किसी के साथ अगर कुछ गलत हो गया है तो उसका एक सिंपल मेथड ऑफ रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। जैसे किसी के साथ रेप हो गया है तो बहुत घर वाले क्या करते हैं, क्योंकि बहुत हमारे इंडिया पे अनएजुकेटेड भी हैं तो उनको नहीं पता है कि किस तरह से एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना चाहिए, तो एक सिंपल मेथड ऑफ रजिस्ट्रेशन होना चाहिए ताकि अनएजुकेटेड लोग भी आके वो रजिस्टर फाइल कर सके। आपका लास्ट पॉइंट है वाइड पब्लिकेशन। दे-, देखो आजकल मीडिया का ही ज़माना है, तो हम लोग मीडिया के थ्रू भी ये सारे अवेयरनेस को हम लोग क्रिएट कर सकते हैं कि क्या-क्या वुमेन के अगेंस्ट, अ, लॉ है, क्या-क्या राइट्स है। तो हमें, तो हम लोग मीडिया के ज़रिए भी ये सारी चीज़ें हम लोग लोगों तक पहुंचा सकते हैं कि ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये foeticide और infanticide नहीं होनी चाहिए। अगर हमारी अगर अर्थ पे अगर लड़की का अगर पॉपुलेशन अगर कम हो गया तो उसके क्या-क्या कंसिक्वेंसेस होंगे, वो सारे चीज़ों को हमें लोगों पे अलर्ट करनी चाहिए ताकि ये foeticide और infanticide ना हो। सो आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.